जब वह अपनी माँ से मिला तो उसकी और उसकी माँ की कुशी हम शब्दों में ब्यान नहीं कर सकते। तो जब भी हम उस रस्ते से जाते हैं तो उस पपी से जरूर मिलते हैं। अब वह अपने परिवार के साथ बहुत अच्छा जिवन बिता रहा है। यह 30 मिनट का रहे गया है। हमें एक ऐसा फोन को लाया। तो हमारे गौसेवा परिवार के कुछ मेंबर वहां पर मोके पर पहुंच गई। तो उन्होंने वहां पर जाकर देखा तो एक छोटा सा पपी कंडों से भरी हुई जाडियों में फसा हुआ था। वह अपनी मा के पास देख रहा था और उसकी मा अपने बच्चे के पास। उसकी मा तड़फ तो रही थी प्रंतु वह कुछ कर नहीं सकती थी। तो हमारी मेंब्रों ने एडवाईज दे कि इसे यहां छोड़ना ठीक नहीं होगा। तो वह उस पपी को हमारी रामप्रफूल के वेटनरी होस्पिटल में ले गई और उसका चेक अप करवाया। तो चेक अप करवाने के बाद डॉक्टर ने हमें बताया कि इस पपी का टेंपरेचर बहुत जादा है और इसे ठंड लगी हुई है। शायद उस पपी को ठंड इस कारण लग गई होगी। जब वह बिमार हुआ तो उसके एक दिन पहले ही बहुत तेश बारिश हुई थी। तो डॉक्टर ने हमें अडवाइस दी कि आप इसे कुछ दिन अपने घर रखिये और इसे गरम दूद पिलाएं। तो हमारे एक सेवादार उसे अपने घर ले गए। उसे दूद पिलाया। वह दूद पीने के बाद कुछ देर सो गया। क्योंकि अब उसे शेल्टर मिल चुका था। उसे एक छत मिल चुकी थी। जब वह सोकर उठ गया तो वह आगे से एक्टिव लग रहा था। हमारे कुछ सेवादार उने एडवाइस दी कि इस पपी को उसकी मा के पास छोड़ना ही बहतर होगा। तो हमारे सेवादार उस पपी को उसकी मा के पास छोड़ाए। जब वह अपनी मा से मिला तो उसकी और उसकी मा की कुशी हम शब्दों में ब्यान नहीं कर सकते। तो जब भी हम उस रस्ते से जाते हैं तो उस पपी से जरूर मिलते हैं अब वे अपने परिवार के साथ बहुत अच्छा जीवन बिता रहा है